बड़ी मेहनत करने के बाद जब एक यूट्यूबर के चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट होते हैं तो उस यूट्यूबर को बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि मेरे 1000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो गए हैं। क्योंकि फ्रेंड्स, हर एक यूट्यूबर के चैनल पे जैसे ही 1000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट होते हैं, हर यूट्यूबर को बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है, क्योंकि उसको पता है कि उसके यूट्यूब के चैनल पर जैसे ही एक हज़ार सब्सक्राइबर्स कंप्लीट होंगे वह यूट्यूब के चैनल से लाइव स्ट्रीमिंग कर पाएगा और उसको एक community tab यानी community post का फीचर्स इनेबल कर दिया जाएगा, जिसमें वो community post में कोई भी एक पोस्ट डाल के या वीडियो का लिंक डाल के या वीडियो का यूआरएल डाल के कुछ भी अपने community tab में अपने पोस्ट कर सकता है। सो फ्रेंड्स, community tab में आ, पोस्ट करने से आपको ही पता है अपने व्यूअर्स से, अपने सब्सक्राइबर से बहुत ज़्यादा एंगेजमेंट मिलता है, जो कि आपके यूट्यूब के चैनल को ग्रो करने में काफ़ी हेल्प करता है। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे मेरे पास Instagram पे बहुत सारे यूट्यूबर कमेंट्स कर रहे थे और मेरे यूट्यूब के वीडियो पर भी बहुत से लोग कमेंट्स कर रहे थे कि सर मेरे एक हज़ार सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो गए हैं, बट मुझे community tab का फीचर्स इनेबल नहीं किया गया है, ऐसा क्यों हुआ, प्लीज़ मुझे बताइए। तो फ्रेंड्स, जब मैंने उनसे पूछा कि कितने दिन हो गए, तो कुछ लोगों ने कहा सर मुझे आज ही कंप्लीट हुए मेरे 1000 सब्सक्राइबर, कुछ लोगों ने बोला मेरे दो दिन हो गए, कुछ लोगों ने बोला कि मेरे पाँच दिन हो गए। बट फ्रेंड्स, हर यूट्यूबर के चैनल पे मैंने देखा कि अक्सर करके प्रॉब्लम हो रही है कि उन्हें community tab का फीचर जल्दी से जल्द उनको नहीं मिल रहा है। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ how to enable community tab on YouTube channel. अपने यूट्यूब के चैनल पर आप community tab या community post को कैसे इनेबल कर सकते हैं, कैसे ऑन कर सकते हैं, तो वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा। इसके लिए फ्रेंड्स मैं आपको एकदम लाइव दिखाऊंगा कि community tab को कैसे इनेबल किया जाता है। इसके लिए मैं आपको लेकर चलता हूं अपने मोबाइल के स्क्रीन पे, तो वीडियो को ध्यान से देखते रहिए और स्टेप बाय स्टेप यहां पे वीडियो को देखते रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुका हूँ और आपको यहाँ पे मोबाइल की स्क्रीन भी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे एक YouTube चैनल है और चैनल का नाम है दृष्टि एंड इसका। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहले अगर मैं आपको बता दूं कि यह एक बच्चों का म्यूजिक एंटरटेनमेंट यानी डांस का चैनल है। अगर आप म्यूजिक एंटरटेनमेंट डांस के चैनल को देखना पसंद करते हैं तो दृष्टि एंड इसका चैनल पर जाके विजिट कर सकते हैं। और दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं दृष्टि एंड इसका चैनल पर सब्सक्राइबर्स कितने हैं, ये भी आप लाइव प्रूफ देख लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सब्सक्राइबर्स जो हैं 1.05 के यानी 1050 सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं या उससे ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। और आपको दोस्तों मैं यहाँ पे लाइव प्रूफ दिखा रहा हूँ कि community tab मिला है या नहीं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ऊपर में आपको देखिए होम का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, वीडियोज़ का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, प्लेलिस्ट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, चैनल का है, अबाउट का है। यहाँ पे कहीं भी आपको community tab का फीचर्स यानी community tab का ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिल रहा है। इसके अलावा दोस्तों बात करें, अगर आप इसमें नीचे जाएंगे तो इस प्लस आइकन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, upload a video, create a short, go live. और यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, अगर आपके यूट्यूब के चैनल पे community tab का फीचर्स इनेबल हो जाता है तो यहाँ पे आपको क्रिएट ए पोस्ट का ऑप्शन एक अलग से देखने को मिल जाता है, यानी चार ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों मिला जुला के बात इतनी है कि इस चैनल पे 1050 सब्सक्राइबर्स हो गए हैं और यहाँ पे community tab का फीचर्स को ऑन नहीं किया गया है। अब दोस्तों community tab को ऑन कैसे करेंगे ये भी ध्यान से देखिए, स्टेप बाय स्टेप ध्यान से देखते रहिए। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको ऊपर में राइट कॉर्नर में यहाँ पे थ्री डॉट देखने को मिल जाएंगे, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा हेल्प एंड फीडबैक, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। हेल्प एंड फीडबैक पे जैसे ही फ्रेंड्स आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको नया पेज ओपन होगा YouTube का, और यहाँ पे फ्रेंड्स सबसे नीचे में आपको एक और ऑप्शन देखने को मिल जाएगा मैसेज का, सेंड फीडबैक। यहाँ पे आपको सेंड फीडबैक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इस पे दोस्तों जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे फ्रॉम में ऊपर में सबसे ऊपर में आपके अपने YouTube चैनल की ईमेल आईडी शो होगी। अगर यहाँ पे कोई और ईमेल आईडी शो हो रही है तो इसको आप चेंज कर लीजिएगा, अपने YouTube चैनल की ईमेल आईडी लगा लीजिएगा। वैसे तो बाय डिफॉल्ट आपके YouTube चैनल की ईमेल आईडी ऑटोमेटिक यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता है। तो दोस्तों अब यहाँ पे आपको कुछ लिखना है और क्या लिखना है ये भी देखिए। तो फ्रेंड्स मैंने ऑलरेडी पहले से यहाँ पे नोट करके रखा ताकि आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। सो फ्रेंड्स क्या लिखना है मैं यहाँ पे पहले पेस्ट कर देता हूँ। तो दोस्तों देखिए मैंने पहले लिख रखा था, यहाँ पे लिखा है फ्रेंड्स मैंने, Dear YouTube Team, 1000 subscribers have been completed on my YouTube channel and I have not yet received the features of community tab. Then I request you to enable community tab on my YouTube channel as soon as possible. Thanks regards में मैंने लिख दिया दृष्टि एंड इसका। मिला जुला के दोस्तों बात इतनी है कि मेरे YouTube के चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो गए हैं और मुझे अभी तक community tab का फीचर्स देखने को नहीं मिला है। प्लीज़ Dear YouTube Team, मेरे चैनल पे जल्द से जल्द 1000 community tab का फीचर्स को इनेबल करे। इसका अर्थ मतलब यही होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने thanks Regards में दृष्टि एंड इसका चैनल का नाम डाल के रखा है। यहाँ पे दोस्तों आपको अपने YouTube चैनल का नाम डाल देना है। यहाँ पे दोस्तों इतना ही काम करना है, इससे ज़्यादा कोई भी आपको काम नहीं करना है। अब फ्रेंड्स ऊपर में देखिए सेंड फीडबैक के ऊपर में एक ब्लू एरो का सेंड का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, इस पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। और जैसे दोस्तों इस पर आप क्लिक करेंगे आपका जो यह पोस्ट है YouTube टीम के पास फीडबैक है जो पहुंच जाएगा। YouTube टीम आपके इस मैसेज को, फीडबैक को पढ़ेगा, रीड करेगा और आपके चैनल को रिव्यू करेगा और देखेगा कि आपके YouTube के चैनल पे सच में अगर 1000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो गए हैं तो जल्द से जल्द आपके YouTube के चैनल पे community tab को इनेबल कर देगा। और वह कभी भी कर सकता है, कुछ मिनटों में कर सकता है, कुछ घंटों में कर सकता है, या एक दो दिन में आपके YouTube के चैनल पे community tab या क्रिएट ए पोस्ट का फीचर्स ऑटोमेटिक इनेबल कर देगा। तो फाइनली दोस्तों तीन दिन वेट करने के बाद दृष्टि यानी इसका चैनल पे community tab का फीचर्स मिल गया है। यानी फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पे लाइव दिखा रहा हूँ, स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए पहले कम्युनिटी नाम का फीचर्स यहाँ पे नहीं था community post का, अब यहाँ पे फ्रेंड्स कम्युनिटी का फीचर्स आ गया है। और दोस्तों मैं आपको नीचे भी दिखाऊं, प्लस आइकन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए दोस्तों एक क्रिएट ए पोस्ट का ऑप्शन देखने को मिल गया है। So friends create a post पे आपको क्लिक करके अपने मनपसंद पोस्ट को यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं दोस्तों आपको दिखाता रहा हूँ, यहाँ पे देखिए 1000 सब्सक्राइबर्स का कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज भी मिला था। मैं इसको नेक्स्ट करता हूं और नेक्स्ट करने के बाद फ्रेंड्स मैं यहाँ पे आप स्क्रीन देख सकते हैं, लिख देता हूं फ्रेंड्स Thanks for support लिख देता हूँ कुछ भी। इस तरीके से आप भी कुछ भी लिख सकते हैं। तो मैं लिख देता हूँ thank you friends, और उसके बाद जैसे दोस्तों मैं यहाँ पे लिखूंगा thank you friends और इसको मैं यहाँ से पोस्ट कर दे रहा हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मेरा सक्सेसफुली जो community tab में मैंने पोस्ट डाला वो सक्सेसफुल पोस्ट भी हो गया है। तो इसी तरीके से आप भी Feedback डाल के community post को या community tab के फीचर्स को ऑन कर सकते हैं।